Hello everyone, welcome back to my YouTube channel motivation by Diksha. Friends, आप सभी का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं B.Ed 2nd sem. Friends, यदि आप B.Ed 2nd sem के स्टूडेंट हैं तो ये आपका जो पेपर रहेगा Learning And Teaching का, अधिगम एवं शिक्षण, पेपर सीसी फर्स्ट रहेगा। तो फ्रेंड्स, हम unit -2 की बात करने वाले हैं, क्योंकि unit 1 मैंने ऑलरेडी वीडियो पे अपलोड कर दिया है और मैं इसे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन लिंक पर भी प्रोवाइड कर दूंगी। तो ये देखते हैं फ्रेंड्स, unit -2 में आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। तो unit -2 रहेगी आपकी अधिगम में अधिगमकर्ता की भूमिका, role of learner in learning. आपका जो टॉपिक रहेगा शिक्षण, यानी कि Teaching होता क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे शिक्षण होता क्या है। तो इसके जो पॉइंट्स रहेंगे आपके, पहला पॉइंट रहेगा आपका शिक्षण का अर्थ एवं परिभाषाएं, meaning and definition of Teaching. आपको जानना होगा कि शिक्षण की मीनिंग क्या है, इसकी क्या डेफिनेशंस हैं, अलग-अलग मनोवैज्ञानिक ने अलग-अलग परिभाषाएं दी हैं। सेकंड टॉपिक रहेगा आपका शिक्षण की विशेषताएं, characteristic of Teaching. Third topic है शिक्षण के कार्य, फंक्शन ऑफ Teaching. और फोर्थ टॉपिक रहेगा आपका शिक्षण की आवश्यकताएं, नीड ऑफ Teaching. तो फ्रेंड्स, इतने टॉपिक हमें आज कवर करना है। तो शिक्षण का अर्थ देखेंगे हम, मीनिंग ऑफ Teaching. शिक्षण होती क्या है? तो शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है। शिक्षण शब्द जो है अंग्रेजी भाषा के Teaching शब्द से मिलकर बनी होती है, जिसका तात्पर्य होता है सीखना। अब जो सीखने की जो प्रक्रिया होती है वो जीवन पर्यंत तक चलती रहती है। सीखने की कोई उम्र नहीं होती। जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत तक हम जो भी सीखते हैं अपने दैनिक दिनचर्या में, और सीखने के बाद हमारे व्यवहार में जो भी परिवर्तन आते हैं वही क्या कहलाता है आपका लर्निंग कहलाता है, अधिगम कहलाता है। तो सीखने की जो प्रक्रिया होती है वो होती है एक त्रियामी प्रक्रिया होती है, जिसमें शिक्षक और छात्र पाठ्यक्रम के माध्यम से अपने स्वरूप को प्राप्त करते हैं। शिक्षण कार्य वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा शिक्षक अपने छात्रों को ज्ञान एवं कौशल देते हैं, और ज्ञान एवं कौशल जब बच्चे सीख जाते हैं तो उसको ही हम शिक्षण कहते हैं। तो शिक्षण एक प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से एक टीचर और स्टूडेंट को, जब अध्यापक बच्चों को ज्ञान एवं स्किल उनके डेवलपमेंट करते हैं और धीरे-धीरे जब उनका स्किल डेवलपमेंट होने लगता है तो वही जो एक प्रोसेस होती है उसे ही हम Teaching कहते हैं। शिक्षण जो होता है वो विद्यालयों में सीखना, सिखाना, ज्ञान अर्जन करना आदि की जो प्रक्रिया होती है वो किसके माध्यम से होती है? एक टीचर के ही माध्यम से संपन्न की जाती है, जिसे हम शिक्षण कहते हैं। शिक्षण की एक जो प्रक्रिया होती है वो होती है द्विमार्गी प्रक्रिया होती है, जिसके माध्यम से उनके भावों और विचारों का आदान प्रदान किया जाता है। इसमें एक स्टूडेंट होता है और एक टीचर होते हैं, वो अपने भावों और विचारों को एक दूसरे के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। जो भी समस्याएं रहते हैं बच्चे अपने टीचर्स को बताते हैं। तो ये क्या कहलाती है? एक द्विमार्गी प्रक्रिया कहलाती है। तो शिक्षण का अर्थ होता है पढ़ना, पढ़ाना, शिक्षा देना, ज्ञान देना। तो ये तो हो गई शिक्षण की मीनिंग। अब हम बात करेंगे इसकी कुछ डेफिनेशन की।
तो बात देखते हैं, अलग अलग मनोवैज्ञानिक ने अलग अलग परिभाषाएं बताई हैं। सबसे पहली डेफिनेशन है बी ऑफ स्मिथ जी के अनुसार। इन्होंने कहा है कि शिक्षण क्रियाओं की एक विधि है जो सीखने की उत्सुकता जागृत करती है। तो शिक्षण जो है, आप जितना ज़्यादा टीचिंग करोगे, आप जितना ज़्यादा सीखोगे तो आप में उतना ज़्यादा क्या होगा, सीखने की एक एक्साइटमेंट होगी, आप में उत्सुकता होगी, जागृत होगी, मतलब किसी भी चीज़ को आप जानने की इच्छा रखोगे। तो शिक्षण क्रियाओं की एक विधि होती है जो सीखने के लिए किसी भी चीज़ को उत्सुक एवं जागृत करती है। तो यह डेफिनेशन किसने बताया है, बी ओ स्मिथ जी ने कहा है। सेकेंड डेफिनेशन देखते हैं हम रायबन जी के अनुसार। तो रायबन जी कहते हैं कि शिक्षा में तीन केंद्र बिंदु होते हैं। यदि आप कुछ चीज़ पढ़ रहे हो, आप यदि एजुकेशन फील्ड में जा रहे हो तो उसके लिए तीन केंद्र बिंदु होते हैं। पहला होता है आपका टीचर जो आपको सिखाता है, दूसरा होता है बालक स्टूडेंट जो आप सीखते हो, किससे सीखते हो, अपने टीचर से सीखते हो। और क्या सीखते हो, पाठ्य वस्तु यानी कि सिलेबस। तो आपके जो टीचर रहेंगे वो आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ाते हैं। तो इसलिए इसमें शिक्षा में, एजुकेशन फील्ड में तीन केंद्र बिंदु होते हैं। पहला होता है शिक्षक, दूसरा होता है बालक और तीसरा होता है आपका पाठ्य वस्तु यानी कि करिकुलम कि आपको कितना पढ़ना है। नेक्स्ट डेफिनेशन देखते हैं वर्टन के अनुसार। शिक्षण सीखने के लिए प्रेरणा, पथ प्रदर्शन, पथ निर्देशन एवं प्रोत्साहन का कार्य करती है। आप जितना ज़्यादा सीखोगे तो आपको किसी ना किसी चीज़ से आपको प्रेरणा मिलेगी, आपका पथ प्रदर्शन होगा, आपका मार्गदर्शन होगा। आप किसी भी चीज़ को यदि अच्छे से सीख जाओगे तो आप दूसरों को निर्देश भी दे सकते हो, और यदि आप कोई काम बहुत अच्छा करते हो तो आपको उससे क्या मिलेगा, प्रोत्साहन भी मिलेगा। तो शिक्षण जो होती है वो सीखने के लिए प्रेरणा, पथ प्रदर्शन, पथ निर्देशन एवं प्रोत्साहन का कार्य है। ये किसकी डेफिनेशन है, वर्टन जी के अनुसार है। नेक्स्ट डेफिनेशन देखते हैं हम क्लार्क के अनुसार। तो क्लार्क जी कहते हैं कि शिक्षण एक प्रक्रिया है जिससे छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन लाया जाता है। यानी कि एक टीचर ही होता है जो बच्चों के बिहेवियर में क्या कर सकता है, परिवर्तन ला सकता है। अब हम देखेंगे शिक्षण की विशेषता, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ टीचिंग, यानी कि एक शिक्षण की क्या-क्या विशेषता हो सकती है। पहला पॉइंट है अधिगम में सीखने में सहायक, हेल्पफुल इन लर्निंग। मतलब आप जितना ज़्यादा सीखोगे उतना ज़्यादा आपके लिए क्या होगा, अधिगम हेल्पफुल होगा, क्योंकि एक टीचर ही होता है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाता तो है, साथ में अलग नॉलेज भी देता है, जिससे आप क्या कर सकते हैं, अपने अधिगम को बहुत अच्छा बना सकते हैं। सेकेंड पॉइंट है सूचना संप्रेषण, यानी कि इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन। आप इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन के माध्यम से लर्निंग करना बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। आप अपने भावों एवं विचारों को प्रस्तुत कर सकते हैं।
नेक्स्ट है कौशल क्षमता का विकास करना, डेवलपमेंट ऑफ स्किल। यदि आप बहुत अच्छे से टीचिंग कर रहे हैं तो आपकी स्किल क्या हो सकती है, अच्छे से डेवलपमेंट हो सकती है। आपको बोलने का तरीका, पढ़ाना कैसे है, इस तरीके से आप अपनी स्किल क्षमता का विकास कर सकते हैं। नेक्स्ट है छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन करना, behaviour changes of the student. एक टीचिंग के माध्यम से एक टीचर ही होता है जो बच्चों के व्यवहार में क्या कर सकता है, परिवर्तन कर सकता है कि उसको बोलने का तरीका, बात करने का तरीका और बच्चों को कैसे पढ़ाना है, ये सारी चीज़ें एक टीचर ही सिखाता है अपने छात्रों को, जिससे छात्र अपने व्यवहार में परिवर्तन कर सकते हैं। Then next point है उद्देश्य एवं लक्ष्य की प्राप्ति। तो एक टीचर के माध्यम से ही आप, एक शिक्षण के माध्यम से ही आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, अपने उद्देश्य बना सकते हैं। सामाजिक विकास करना, सोशल डेवलपमेंट। यदि आप बहुत अच्छे से टीचिंग कर पा रहे हैं तो आप में क्या होगा कि इससे आप अपने समाज का भी विकास कर सकते हैं कि सामाजिक विकास कैसे करना है, वहाँ के नियम, रीति रिवाज, कानून के बारे में आप जान सकते हैं। नेक्स्ट है अनुकूलन में सहायक। आप एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अनुकूल हो सकते हैं, एडजस्ट हो सकते हैं टीचिंग के माध्यम से। नेक्स्ट है व्यावसायिक प्रक्रिया, कॉमर्शियल प्रोसेसेस। यदि आपने बहुत अच्छी टीचिंग करना सीख गए हैं तो आप आगे की प्रक्रिया भी कर सकते हैं कि आप अपने व्यवसाय को कैसे प्रारंभ करना है, कैसे प्रॉफिट एवं लॉस हो रहा है, तो आप इन चीज़ों को बहुत अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। तो ये तो हो गई एक शिक्षण की विशेषता। अब हम इसमें देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें कि शिक्षण के क्या-क्या कार्य हो सकते हैं। Function of teaching, इसमें पहला पॉइंट है अधिगम की परिस्थितियों का निर्माण करना। यानी कि आपके सामने जो भी परिस्थितियां आ जाती हैं तो आपने बहुत अच्छे तरीके से जो भी चीज़ सीखा है उसके अकॉर्डिंग आप अपनी परिस्थितियों का निर्माण कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट है सीखने के लिए विद्यार्थी को प्रेरित करना। यदि आपको कुछ चीज़ें बहुत अच्छे से बन रही हैं तो आप विद्यार्थियों को क्या करें, प्रेरित करें, मोटिवेट करें, जिससे वो भी आगे आ सकें। थर्ड पॉइंट है बच्चों में शारीरिक एवं मानसिक विकास होना। शारीरिक यानी कि आंख, नाक, कान प्रॉपर तरीके से बच्चे सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं। मानसिक विकास यानी कि सोचना, समझना, निर्णय लेना, तो इन सारी चीज़ों में बच्चों में प्रॉपरली तरीके से फिजिकल एंड मेंटल डेवलपमेंट होता है या नहीं। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों में विचार करना, अनुभव करना, कार्य करना आदि के लिए उनको प्रेरित करना। नेक्स्ट पॉइंट है सूचना प्रदान करना, यानी कि सही सही समय में बच्चों को इन्फॉर्मेशन देना। अधिगम की समस्याओं का निदान करना, जो भी आपके सामने जो भी समस्याएं हैं तो उनकी समस्याओं का समाधान करना। नेक्स्ट पॉइंट है पाठ्यक्रम सामग्री तैयार करना। यदि आप बच्चों को सिलेबस पढ़ा रहे हैं तो सिलेबस के अकॉर्डिंग आप उनको सारी सामग्री अवेलेबल कराएं कि कैसे पढ़ाना है श्यामपट्ट के माध्यम से और किस तरीके से टीचिंग एड्स के माध्यम से आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है मूल्यांकन करना। समय समय पर बच्चों का मूल्यांकन करना, जिससे ये पता चल जाता है कि बच्चे वीक हैं या नहीं है, पढ़ने में उनका मन लग रहा है या नहीं लग रहा है। तो ये कुछ हो गए इनके टीचिंग के कार्य।
अब हम देखेंगे शिक्षण की आवश्यकता, नीड ऑफ टीचिंग। पहला पॉइंट है छात्रों को ज्ञान प्रदान करना। टीचिंग के माध्यम से हम छात्रों को ज्ञान दे सकते हैं, उनके स्किल को डेवलपमेंट कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट है सूचना प्रदान करना, सही समय में बच्चों को इन्फॉर्मेशन देना। नेक्स्ट पॉइंट है कौशल एवं क्षमता का विकास करना, उनकी स्किल का डेवलपमेंट करना। थर्ड पॉइंट है छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन लाना, उनको समय समय पर सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज देना जिससे उनके व्यवहार में क्या हो सके, परिवर्तन आ सके। नेक्स्ट पॉइंट है जीवन के अनुभवों से अवगत कराना, मतलब आप उनके जीवन की लाइफ में क्या चल रहा है उनको एक्सपीरियंस बताना, उनको अवगत कराना। तो ये तो हो गए फ्रेंड्स की शिक्षण की आवश्यकताएं। तो फ्रेंड्स हमने क्या क्या पढ़ लिया आज, शिक्षण का अर्थ देख लिया, शिक्षण की विशेषताएं पढ़ ली और शिक्षण के कार्य और शिक्षण की आवश्यकता। तो फ्रेंड्स ये रही हमारी छोटी सी वीडियो। आज की वीडियो में इतना ही है फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो नॉलेजेबल लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल motivation by diksha पर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा फ्रेंड्स। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पर नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, like and subscribe this video. Thank you friends.